खड़े ट्रक में सिवील लाइन्स डिपो की आनियंतरित बस की टकर एक्सिडेंट में 6 लोग हुए गंभीर रूप से घायल आजमगड जोनपूर मार्ग पर गंभीर पुर्थाना क्षेतर के सद्दो पट्टी सिंगला गाओं के निकट सोमवार की रात लगभग ढ़ाई बजे खड़े ट्रक में सिवील लाइन्स डिपो की एक आनियंतरित बस टकरा गई जिससे बस में सवार 6 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए रास्ते से गुजर रहे रागीरों द्वारा एक्सिडेंट की सूचना गंभीर पुर्पुलिस और एंबुलेंस को दी गई सूचना मिलने पर पुँचे एंबुलेंस चालक आधी श्टाफ के दौरा सभी घायलों को प्रात्मिक स्वास्थ केंदर मुहम्मत पुर ले जाया गया जहां हालत गंभीर देखते हुए डाक्टरों ने दिला अस्पताल के लिए सभी को रेफर कर दिया आपको बता दें समवार की रात लगभग धाई बजे सीवील लाइनस पिपो की बस जवनपुर की तरफ से आ रही थी बस जैसे ही गंभीर पुर्थानाक्षेदर के सद्वो पठ्टी सिंगणा के पास पहुंची किया नियंत्री थोकर खड़े ट्रक में पीछे से टकरा गई इस से बस में सवार मुनना यादो 45 साल निवासी कुंडा प्रतापगण अरुन कुमार 24 वर्ष निवासी गोरकूर हरिचरण 60 साल निवासी सिवान बिहार रामरिक्ष 60 साल निवासी हनुमानगड़ी इलाहबाद और राकेश कुमार 50 साल निवासी इलाहबाद तथा रिया क कुमार 25 साल पता अग्यात घायल हुए हैं रास्ते से गुजर रहे राहगीरों दोरा एकसिडेंट की सूचना एंबुलेंस और इस्थानी पूलिस को देने पर पहुंची एंबुलेंस कर्मियों ने सभी घायलों को प्राथमिक स्वास्त केंदर मुहमतपुर पहुंचाया जह में खड़े ट्रक में सीवील लाइन्स डिपो किये का नियंत्रित बस टकरा गई इसमें सभी 6 लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं रास्ते से गुजर रहे रागीरों दोरा एकसिडेंट की सूचना गंभीर पूलिस और एंबुलेंस को दी गई थी सूचना मिलने के बा